हेलो गाइस, आज हम लोग कल के आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं, ठीक है। जो HCF LCM का हम लोग डे टू तक क्वेश्चन देख चुके थे, आज डे थ्री का देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जो ऐसी हो कि जब छिहत्तर, एक सौ इक्यावन और दो सौ छब्बीस को उससे भाग दिया जाए तो शेषफल एक समान होता है। हम लोग क्या जानते हैं कि संख्याओं के अंतर का HCF जो होगा वही संख्याओं का HCF होगा। तो हम लोग किसी भी दो को का HCF डिफरेंस निकाल लेते हैं। जैसे 226 और एक सौ इक्यावन, डिफरेंस घटा दो, कितना आया 75। अब आपको करना क्या है, देख लीजिए ऑप्शन में से किससे ये 75 कटेगा। बहुत देखने के साथ, ट्रिकी अप्रोच के साथ, तो 75 से 75 कटेगा, लेकिन तब साथ साथ कह रहा है कि शेषफल एक समान आता है, तो इस 75 से छिहत्तर को ही भाग दो तो एक शेषफल आएगा, यानी ये नहीं होगा। तो 75 से छिहत्तर को भाग देंगे तो एक शेष आएगा, यानी ऑप्शन सी होगा। क्लियर है? यानी सीधा डिफरेंस निकाल लो, दो बड़े वाले का डिफरेंस निकाल लो, 226 एक सौ इक्यावन घटाया और तुरंत देखेंगे कि HCF जो होगा उससे ये कटना चाहिए। तो किससे ये कटेगा? संतावन से कटेगा नहीं, संतावन से कटेगा नहीं, 75 से कटेगा। अब आता है कि रिमाइंडर एक या दो, तो 75 से भाग दे के देख लीजिए, रिमाइंडर एक आ रहा है, है ना, बहुत आसान। अगला क्वेश्चन देखें, तीन अंकों की वह संख्या ज्ञात कीजिए जो बाईस बहत्तर और 875 को विभाजित करके समान शेषफल प्राप्त करती है। अब कह रहा है कि वह संख्या तीन अंकों की होगा और यहाँ दो संख्या है, भाग देना है मतलब, <clears throat> और कह रहा है कि समान शेषफल, तो हम लोग को करना क्या होगा, क्या निकालेंगे, दोनों का डिफरेंस। तो बाईस बहत्तर में से अगर हम 875 घटा दें तो देखिए तो कितना आ रहा है, 12 में से 5 7, 16 से 7 9, ये 11 से 8 3 और ये तेरह संतानवे। अब ऑप्शन से देखते किससे ये कटेगा, तो अगर लग रहा है कि हम देख सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो इसको फैक्टराइज कर लीजिए क्योंकि ये चार अंक का है। तो देखें, देख कर लग रहा है कि नौ एक दस, सात तीन दस, ये संख्या ग्यारह से कटेगी, तो ग्यारह से भाग दो, ग्यारह एक ग्यारह, दो पर नौ, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह सते सतहत्तर, यानी तेरह संतानवे को ग्यारह गुना एक सौ सत्ताईस लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन का रहा तीन अंकों की संख्या बताइए, तो आंसर क्या होगा, एक सौ सत्ताईस होगा। क्लियर।
अगला क्वेश्चन देखें, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, जिससे 705, 1805, 1475 को विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में समान। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये Ssc और एनटीपीसी का, और लगातार पूछ रहा है ये क्वेश्चन। तो कभी दो संख्या दिया था जो पहले हम लोगों ने देखा, कभी तीन संख्या होगा, कभी चार संख्या होगा, और सब जगह क्या कहेगा, समान शेष बचता है और शेषफल नहीं दिया रहता है। तो जब शेषफल नहीं दिया हो, हम लोग क्या जानते हैं कि संख्याओं के अंतर का एचसीएफ, तो चौदह पचहत्तर बड़ा वाला संख्या से पहले पहले अठारह सौ पाँच है, सबसे बड़ा ये है, और उसमें से चौदह पचहत्तर घटा दीजिए। अगला को तो हमको बाकी को चेक करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है। पाँच से पाँच जीरो, दस से सात तीन, और ये सात से चार तीन। ऑप्शन में से देख लो किससे ये कटेगा, जिससे कटेगा वही संख्या होगा। तो वह 115 से कटेगा नहीं, 114 से कटेगा नहीं, 120 से नहीं कटेगा, 110 से। तो है ना, एकदम देखने के साथ अब हम लोग ऐसा क्वेश्चन आएगा कुछ नहीं निकालेंगे, देखने के साथ जवाब देंगे, डिफरेंस निकालो और किससे कट रहा है। क्लियर? अगर ज़्यादा अंक की संख्या है तो जैसे हम लोग पिछले क्वेश्चन में देखे, क्या देखे इसमें हम लोगों ने ये देखा कि ये चार अंक आ गया, क्वेश्चन पूछा तीन अंक का, तो हम लोग क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइज कर देंगे। तो प्राइम फैक्टराइज किया और आंसर क्या हो गया, 127। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वह न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे तेरह सहित सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो सके। हम लोग क्या जानते हैं कि न्यूनतम संख्या जो कटे, कटने वाली संख्या एलसीएम होता है, यानी हमको एक से लेकर तेरह का एलसीएम निकालना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। और जब कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो हम लोग लगातार संख्या है और लगातार संख्या है तो उसमें आधे से कम को छोड़ दिया जाता है। जैसे तेरह का आधा साढ़े छः होता तो छः तक हम इसको छोड़ देते हैं। क्यों छोड़ते हैं? क्योंकि देखो ये इसके फैक्टर इसमें आ जाएंगे। जैसे बारह बोले तो वो छः से भी कट जाएगा, दो से भी कटेगा, दस बोले तो पाँच से कटेगा, आठ बोले चार से कटेगा, नौ बोले तीन से कटेगा। अगर चौदह तक रहता तो सात भी छोड़ देते। यानी अब हम लोगों को निकालना है सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह का एलसीएम। इतना का जो आंसर आएगा वही आंसर सबका होगा। तो हम लोग इसको निकालेंगे तो ये आंसर कितना आएगा, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ निकाल लेंगे। हमको तो आंसर याद था तो लिख दिए, आप भाग विधि से मैंने बताया था, बस आंसर केवल निकाल लेना है। ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखें, वह न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पंद्रह तक की सभी विषम संख्या। अब बताओ पंद्रह तक के विषम संख्या कौन कौन होगा? एक, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, पंद्रह। विषम संख्या नौ छूट गया, एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह। अब बताओ तीन और एक और पाँच ये तीनों हट जाएगा। क्यों हट जाएगा? क्योंकि नौ में तीन है और पंद्रह में पाँच है, यानी सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह। इसका क्या निकालेंगे? भाग विधि से एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम इसका क्या आएगा? Four five zero four five. Question के टाइप को समझेंगे। पंद्रह तक का तो आधा से कम को छोड़ देंगे, लेकिन या सबसे बड़ा जो नंबर होता है ना वही एलसीएम होगा। तो पंद्रह को अगर हम सोचें तो पाँच से कटेगा, तीन से कटेगा, एक तो हट गया, सात से नहीं कट रहा है, नौ से नहीं कट रहा है, ग्यारह, तेरह, पंद्रह से नहीं कट रहा है, तो इन सब का हम लोग एलसीएम निकाल लिए, है ना। बहुत आसान क्वेश्चन। मैंने देखा है कि बहुत बड़ा अगर वीडियो बना रहे हैं तो आप लोग नहीं पढ़ पा रहे, तो सोचे कि आ, थोड़ा छोटा वीडियो बनाए जिससे कि आपका इंटरेस्ट बढ़े। तो पहले कुछ दिनों तक अभी हम लोग छोटा वीडियो देखेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वह न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जो बहत्तर, नब्बे, एक सौ बीस से पूर्णतः विभाज्य है। तो कटने वह देखो ध्यान से पढ़ना, न्यूनतम संख्या जो विभाज्य है यानी कटने वाली संख्या एलसीएम बहत्तर, नब्बे और एक सौ बीस का एलसीएम किससे कटेगा? भाग दे दो, किसी छः से लग रहा है सब कटेगा, छः से बारह, छः से पंद्रह, छः से ये बीस, फिर लग रहा है सब किससे कटेगा? मान लो दो से कटेगा, दो से छः, ये इसमें नहीं लगा, ये दस, फिर क्या लग रहा है दो से कटेगा तो दो से ये तीन, पंद्रह और ये पाँच। अब क्या लग रहा है तीन से कटेगा, एक, पाँच, पाँच, अब फिर पाँच से कटेगा, एक, एक, यानी छः गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच, पाँच दिया पंद्रह दुना तीस दुना साठ गुना छः, तीन सौ साठ। यानी एलसीएम आप निकालेंगे। एलसीएम निकालने का डिफरेंट टाइप्स में बताते जा रहा हूँ कैसे निकालेंगे, और सिंप्लीफाई जितना फास्ट कर सको, कैलकुलेशन को थोड़ा फास्ट करना होगा और सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है छोटी संख्या ही बताना है कौन सी है जिसे दो गुना करने पर, जब हम दो गुना, मान लो संख्या क्या है, एक्स है, और कह रहा है दो गुना करने पर, तो लो दो से गुना कर दिया, बारह, अठारह, इक्कीस और तीस से कट जाए, ये बराबर होगा बारह, अठारह, इक्कीस और तीस का कट जाए मतलब एलसीएम, कट जाए मतलब एलसीएम। तो तीस, बारह, अठारह, इक्कीस, तीस, इसका क्या निकालेंगे, एलसीएम निकाल लेते हैं। बारह, अठारह, इक्कीस, तीस, किससे कटेगा, तीन से मान लो, तीन से चार, तीन से ये छः, तीन से ये सात, तीन से ये दस। फिर क्या लग रहा है, तीन से नहीं दो से, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, सात, पाँच। अब किससे, अब लग रहा है किसी से नहीं, तो तीन गुना दो गुना दो गुना तीन गुना सात गुना पाँच, पाँच तिया पंद्रह दूना तीस, एक सौ अस्सी, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, बारह सौ साठ। तो ध्यान देंगे टू एक्स बराबर आया कितना, बारह सौ साठ। क्वेश्चन पूछ रहा था छोटी सी संख्या कौन सी है जिसको दो गुना करेंगे तो संख्या क्या हो जाएगा, बारह सौ साठ डिवाइडेड बाय दो, यानी आंसर होगा छः सौ तीस। तो क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे कि छोटी संख्या जिसे दो गुना करने पर, तो संख्या तो एक्स मान लिया, आज दो गुना किया तो टू एक्स हो गया, तो इन सबसे कट जाए मतलब इन सब का एलसीएम हो जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगला क्वेश्चन है, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो छत्तीस, पैंतालीस, तिरसठ और अस्सी से कट जाए, इन सभी से कटे, तो इन सभी का हम लोग क्या निकालेंगे, एलसीएम छत्तीस, पैंतालीस, तिरसठ, अस्सी। अब इन सब का आपको एलसीएम निकाल लेना है। एलसीएम भाग विधि से पता है, तो इसका आंसर क्या आएगा, एलसीएम इसका आएगा, चलिए जल्दी से निकाल लीजिए आप लोग अपने कॉपी में। नौ से ये नौ चौका छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, नौ सत्ते तिरसठ और ये अस्सी। फिर उसके बाद चार से पाँच से निकल जाएगा, आंसर आएगा पचास चालीस। आंसर कितना आएगा, पचास चालीस। पिछले क्लास में शायद किसी क्वेश्चन का आंसर गलत हो गया था, उसको आप लोग ठीक कर लेंगे।
तो ये था एलसीएम का सिंपल क्वेश्चन। अगले क्लास में हम लोग एलसीएम के और डिफरेंट अच्छे क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जाएंगे उनको लेके आएंगे। जैसे मंदिर की घंटियां, एलसीएम क्या है? तो एलसीएम वह नंबर है जो सभी से कटे। एलसीएम वह समय है जब मंदिर की सारी घंटियां एक साथ बजे। एलसीएम वह समय है जब सारा ट्रैफिक लाइट एक साथ चेंज हो। एलसीएम वह समय है जब एक वृत्ताकार पथ पे सभी धावक एक साथ मिले। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी साथ ही साथ एक क्लास और होगा जिसमें एलसीएम और रिमाइंडर्स के प्रॉब्लम, इन सबको देखा जाएगा। तो आज के क्लास को हम यहीं रोकते हैं। Good night, thank you.